हेलो दोस्तों, आप लोग का आपके अपने चैनल SM वाला में स्वागत है। आज हम लोग आप लोग के बीच एक नया टॉपिक साझेदारी लेकर आ रहे हैं और ये साझेदारी इतना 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 बेहतरीन टॉपिक है जिसमें हम आपको ये साझेदारी का क्वेश्चन ही बनाना नहीं बल्कि साझेदारी के बारे में पूरा गहन अध्ययन कराएंगे कि साझेदारी होता क्या है, कैसे साझेदार में कोई काम करना अच्छा होता है कि ऐसे काम करना, साझेदारी से कोई बिजनेस को डेवलप करेंगे कि क्या डेवलप करेंगे, कैसे डेवलप करेंगे, क्योंकि साझेदारी में बिजनेस के बारे में पढ़ना है कि उसमें दो तीन partner बैठे हुए कोई धंधे को स्टार्ट कर रहे हैं, कोई बीच में भाग जाता है, कोई क्या करता है, ये सब के बारे में पूरे क्वेश्चन बनाना है। तो हम जो भी टॉपिक स्टार्ट करते हैं केवल मैथमेटिक्स से व्यू के नहीं, आपको ये सोचने का क्षमता डेवलप कर देते हैं। तो आइए आज हम साझेदारी के बारे में पढ़ाते हैं, साझेदारी कैसे करना चाहिए, साझेदारी है क्या, साझेदारी साझेदारी है क्या, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। साझेदारी देखिए भाई, कभी भी अगर आप कोई एक मिडिल परिवार से हैं, चाहे एक आप बड़ा परिवार से भी हैं, अगर आपको कोई भी बड़ा व्यापार डेवलप करना है, मान लीजिए हमें दस लाख का कोई व्यापार डेवलप करना है, मेरे पास दस लाख रुपया ही पड़ा है, इससे ज्यादा पड़ा नहीं है, और हमें दस लाख का व्यापार करना है। याद रखो बाबू, कोई भी बिजनेस आपको साझेदारी से ही करनी चाहिए, स्टार्टिंग उसका साझेदारी होना चाहिए। इसलिए साझेदारी होना चाहिए ना भाई कि अगर गलती से अगर वो बिजनेस नहीं चला तो पैसा किसी एक का नहीं, पैसा दो लोग का जाएगा। पहला फायदा तो यहां से आपको मिल जाता है कि आपका आधा ही पूंजी इन्वेस्ट करेंगे। अगर आप दस लाख रुपया है, दस लाख टोटल लगा दिए, अगर गलती से वो धंधा नहीं चल पाया तो आपका दस लाख पूरा पूंजी बर्बाद हो जाएगा। अगला बार आपको धंधा खोलने का मन नहीं करेगा, अंदर से हिम्मत नहीं करेगा, आप टूट जाओगे, आप धंधे के नाम से डरने लगोगे। आज भी हमारे बिहार में लोग धंधे के नाम से इसीलिए तो डरते हैं, इसीलिए तो धंधा नहीं कर पाते हैं। याद रखिए, आपको अगर धंधा करना है सबसे पहले एक अच्छे partner का चयन कीजिए, क्योंकि अगर एक धंधा दो लोग मिलकर करेंगे तो उसमें दोनों लोग समय लगाएंगे, दोनों लोग फिजिकली रूप से, मेंटली रूप से पैसे के मदद से दोनों लोग मिलकर उस धंधे को चलाएंगे। आज आप दस लाख रुपया लगा दिए, ये धंधा से पैसा नहीं आया, मान लो पांच महीना छह महीना तक धंधा चला नहीं, तो फिर कहां से पैसा लाओगे धंधे को चलाने के लिए? अगर अकेला धंधा खोलना है तो दस लाख रुपया धंधे में लगाओ, तो दस लाख रुपया एनी टाइम रखे रहो धंधे को चलाने के लिए, तब तो आप सक्सेस कर पाओगे, नहीं तो लाइफ में आप सक्सेस नहीं कर पाओगे। तो सबसे बेहतरीन काम क्या होता है कि अगर धंधा खोलना होता है तो धंधा कम से कम दो लोग मिलकर करेंगे तो उसको कहा जाता है साझेदारी, उसको कहा जाता है साझेदारी। और याद कीजिए, साझेदारी का मतलब होता है एक काम को दो या दो से अधिक लोग मिल करके उस काम को स्टार्ट कर दे, उसी को साझेदारी करते हैं। और कोई भी धंधा अगर लाइफ में आपको करना होगा, नौकरी लेने के बाद धंधा करना होगा, नौकरी छोड़कर धंधा करना होगा, याद रखिएगा मेरे भाई, धंधा कभी अकेले मत कीजिएगा। आप दो लोग तीन लोग अच्छे partner का चयन करके ही कीजिएगा। लेकिन गांव में पूछिएगा ना तो गांव वाले लोग क्या कहते हैं, ना धंधा कोई के साझेदारी में चलल बा और ना धंधा चली। लेकिन ई दिमाग में से बबुआ निकाल दी हो कि हम जब समझदार बानी तो ऐसा partner के चयन करब कि धंधा जरूर चली। आप कोऑपरेट करके चलाना है, लेकिन कभी भी धंधे को अकेले नहीं खोलना है। आप साझेदार बनाइए और साझेदार बनाने के बाद ही उस धंधे को चलाइए। अब क्या होगा, आप जैसे ही दो तीन partner मिल जाओगे, मान लो हमने कोचिंग खोल दिया, एक मैथ का टीचर लेकर, एक reasoning का टीचर लेकर, दो लोग मिलकर खोल दिए। इसमें क्या होगा कि हम मैथ के लिए पढ़ाने के लिए फुल एनर्जी लगाएंगे, एक reasoning पढ़ाने के लिए फुल एनर्जी लगाएगा। तो दो लोग मिल करके काम कर रहे हैं। हो सकता है थोड़ा मैथ हम कम पढ़ाएं तो reasoning वाला ज्यादा पढ़ा देगा, हो सकता है थोड़ा reasoning कम तो मैथ वाला पढ़ा देगा। तो बच्चा कहीं ना कहीं हम लोग के पास पढ़ेगा। अगर मान लीजिए दोनों सब्जेक्ट हम ले लिए, मैथ भी कम पढ़ा रहे हैं, reasoning भी कम पढ़ा रहे हैं, एक ही लोग हैं, बच्चा हो सकता है स्टार्टिंग में नहीं आए, कोचिंग खोल रखे हैं, मान लो कोचिंग ही बता रहे हैं एग्जाम्पल पे समझाने के लिए कि कोचिंग ही मान लो एक छोटी सी बात की एक मान लो धंधा है, एग्जाम्पल हम दो लोग मिलकर के चलाएंगे ना, तो दोनों लोग क्या करेंगे, स्टार्टिंग में हम लोग reasoning पढ़ाएगा, हम मैथ पढ़ाएंगे, तो क्या होगा, दो लोग का बल मिलेगा। अगर हम कभी निगेटिव भी होंगे ना कि भाई कोचिंग नहीं चलेगा, तो वो हमें पॉजिटिव कर देगा, नहीं भाई चलो एक साल और चला के देखते हैं, एक साल और चला के देखते हैं। अगर वो निगेटिव होगा तो हम उसको पॉजिटिव करते चलेंगे, तो कहीं ना कहीं ये हम लोग आगे इसको बढ़ा सकते हैं। अकेले खोले बच्चा नहीं आया, साल भर डेढ़ साल देखेंगे, हम खुद निगेटिव होकर के बंद कर देंगे।
और ये दो लोग रहते हैं तो एक दूसरे का हेल्प भी मिलता है। हम अपने मैथ में फोकस करेंगे, वो अपने reasoning में फोकस करेगा। वैसे ही जब आप बड़े स्तर पर कोई धंधा खोलेंगे तो दो तीन लोग होते हैं तो उस धंधे को चलाने में भी काफी मदद मिलता है, क्योंकि आपके पास सारे सिस्टम नहीं है, उसको चलाने के लिए भी आपको वहां पे रहना होगा, कुछ ना कुछ देखना होगा। इसलिए बाबू आप कभी भी कोई धंधे स्टार्ट करो, अगर दस लाख रुपया है तो पांच ही लाख धंधे में लगाओ, एक पांच लाख का partner बना लो। अगर मान लो खूब पैसा आने लगा उस धंधे से तो आप अपना खोल लेना, वो अगला खोल लेगा, क्या दिक्कत है, दोनों लोग मिलकर चलाएंगे। आज हम दो लोग मिलकर के क्लास खोल दिए, reasoning एक बढ़ाने लगे, एक मैथ। मान लो हम लोग में आगे चल के झगड़ा हो गया, तो जब झगड़ा हो जाएगा तो वो अपना अलग मैथ पढ़ाएंगे और वो अपना अलग reasoning पढ़ाएंगे। इसमें नुकसान कहाँ है? इसमें तो कोई नुकसान नहीं है। इसलिए कभी भी आप साझेदारी कीजिए तो दो तीन कोई भी व्यवसाय कीजिए तो साझेदारी में कीजिए, क्योंकि आपको ऐसा ना हो कि आपकी टोटल पूंजी कहीं ना कहीं ब्लॉक हो जाए। एक एक करोड़ का कोई प्लांट हमें खोलना है, मेरे पास पचास लाख रुपया है और हमें पचास लाख बाहरी पैसा इकट्ठा करके एक करोड़ का प्लांट खोलना है। हो सकता है वो प्लांट ना चले साल भर, तो उसको चलाने के लिए भी हमको पैसा चाहिए, तो हम बीच में उस प्लांट को छोड़ के भाग जाएंगे जब पैसा मेरे पास नहीं रहेगा, तो मेरा पूरा का पूरा पैसा नुकसान होने की संभावना है। अगर एक करोड़ में अगर हम पांच लोग को partner बना लेते हैं, सबको बीस बीस लाख रुपया देना है, वो प्लांट खोल दिए हम लोग। जब पैसा आने लगा, हमें लगा सब लोग को कि पैसा आने लगा, सब लोग बांट लिए। मेरे पास पचास लाख था तो मेरे पास तीस लाख रुपया बचा, तो उस तीस लाख को कोई दूसरा धंधा खोल देंगे, कोई तीसरा धंधा खोल देंगे। क्योंकि अगर उस दूसरा तीसरा धंधा खोलेंगे ना तो कभी एक धंधा चलेगा तो एक धंधा नहीं भी चलेगा तो एक धंधा चलेगा। लेकिन अगर अकेला हम एक करोड़ का रुपया लगा देते, उसमें पचास लाख मेरे पास था, पचास लाख लोन लेते हैं, धंधा भी साल भर नहीं चलेगा, तो हम पूरे जिंदगी अब धंधा नहीं खोल पाएंगे, हम वहीं पे नीचे गिर जाएंगे और हम धंधा नहीं खोल पाएंगे। इसलिए मेरे भाई साझेदारी में हम बच्चों को यह भी बताते हैं कि साझेदारी में ही कोई भी धंधा खोलना चाहिए। हमसे पूछोगे तो हम आपको बताएंगे। ये कोचिंग जब खोले थे तो एक हम थे और एक छपरा से मेरे मित्र आए थे जिनका नाम है सचित भैया। हम दो लोग ये कोचिंग को खोल करके पढ़ाए थे। जब हम लोग खोले तो स्टार्टिंग में साल भर दो बच्चे को पढ़ाए थे, साल भर दो बच्चे को पढ़ाए थे। कभी भैया निगेटिव हो रहे थे, कभी हम निगेटिव हो रहे थे। तो जब जब हम निगेटिव हो रहे थे भैया हमें समझा रहे थे, देखो देखो विश्वामित्र तुम लगे रहो, आज चाहे कल सफलता मिल जाएगी। हम बोले नहीं भैया बहुत दिन हो गया, साल भर हम लोग वेट कर दिए, घर वाले भी परेशान कर दिए थे कि तू लोग काहे नहीं जा रहा है दिल्ली पटना पढ़ने, क्या करने दिल्ली पटना से यहाँ पर आओ, जाओ बाहर पढ़ो। हम बोले कि नहीं हम लोग को यही करना है। तो हम निगेटिव हो जाते थे कि भैया हम लोग का खर्चा कैसे चलेगा। साल भर अपने घर से रेंट भी दिए, साल भर हम लोग अपने घर से ला करके रूम रेंट भी दिए, सब कुछ किए, खाना खाने के लिए भी घर से ला रहे थे। साल से डेढ़ साल ऐसा ही हुआ।
आखिर में सचित भैया बोले कि तुम चलाओ, क्योंकि वो छपरा से आए थे फिर भी घर पे एक रुपया नहीं भेज रहे थे। वहां के माँ बाप भी काफी सपोर्ट कर रहे थे, वहां से भी हम लोग का पैसा यहाँ आ रहा था धंधे को चलाने के लिए, कोचिंग को चलाने के लिए, क्योंकि आधा पूंजी वही इन्वेस्ट किए थे, आधा पूंजी हम इन्वेस्ट किए थे। आखिर में सचित भैया देखते देखते दो साल चले गए, बोले कि भाई साहब अब धंधा हमसे नहीं चल पाएगा, घर वाले प्रेशर देने लगे, अब हमें जॉब करने जाना है, तो कहीं ना कहीं हमें छोड़ करके जॉब करने चले गए। हमको बोले कि तुम देखो अच्छे से चलाना, कोशिश करो कि इसको चला देना। हम बोले ठीक है भैया जाइए, मेरा कोशिश रहेगा। सारे चीज छोड़ करके चले गए, बेंच डेस्क सब छोड़ करके चले गए, हमको देख करके चले गए कि लो तुम अच्छे से छोटे भाई हो, इसको चलाओ। जब हम चलाना स्टार्ट किए, हम अकेला हो गए, तो कभी कभी लोग बोलता है कि अकेले भी लोग इतने मजबूत हो जाते हैं ना, जो कि पूरे राज करने लगते हैं दुनिया पे। अब हम सोच लिए, सब लोग घर वाले जैसे ही गांव पे जाते थे तो लोग बोलता था का हो चली कि ना चली, का हो चली कि ना चली, कौ गो लड़का बड़ा सन, का करो तरह जा, बहुत तरह का क्वेश्चन आता था। घर वाले से भी बहुत प्रेशर आता था, क्या कर रहे हो नहीं कर रहे हो। हम भी परेशान हो गए, बोले क्या करें यार, समझ में नहीं आ रहा है, भैया भी थे तो चले गए, अब हम अकेला क्या करें, बहुत परेशान हो गए थे। अब हमको भी लगा कि हमको भी छह महीना बाद बंद कर देना होगा, लेकिन फिर भी बोले नहीं, हमको चाहे कुछ भी हो जाओ, चाहे कुछ भी हो जाए, हम टीचिंग इंटरनल रूप से एक्सटर्नल रूप से छोड़ के गए थे, लेकिन इंटरनल रूप से हमें जुड़े रह गए, फोन के माध्यम से मोटिवेट करते रह गए। उन्हीं का then है कि आज हम यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। तो क्या हुआ कि जब छोड़कर चले गए तो बोले कि तो चला लोगे क्या? हम बोले हाँ भैया चला लेंगे कोशिश पे। तो हम यहाँ स्टेशन पे गए, बच्चा यहाँ क्यूज करते हैं, एक स्टेशन है महावीर क्यूज सेंटर है, तकिया में है। गए, बोले भाई साहब लोग आप लोग मेरे कोचिंग में आओ पढ़ने। पहला बार लाइफ में गए थे, कब? जब भैया छोड़ के चले गए थे तब, कि भाई अब अकेले हो गए, रूम भाड़ा भी हम ही देना है, फ्लाइट का भी भाड़ा हम ही देना है, और भी ये भाड़ा सब हम ही को देना है, भैया हम अकेले हो गए हैं, आप लोग को आइए हम दो सौ रुपया पर मंथ लेंगे और मैथ पढ़ाएंगे। वो भी पैसा कब लेंगे? जब एक महीना पढ़ा देंगे तब। वो भी पैसा कब लेंगे? जब हम आपको एक महीना पढ़ा देंगे तब। तो दो तीन जगह भीड़ में गए, बच्चा सब आ गया। आने के बाद मेरे संस्था में कम से कम पचास बच्चे सौ बच्चे आ गए। अब हम अंदर अंदर मन में जोड़ ले रहे, पचास बच्चा आया, जब दो सौ देगा तो दस हजार, दस हजार तो हम देखे भी नहीं थे कोचिंग से कभी पूरे लाइफ में। अंदर से बहुत बड़ा खुशी आया, जुनून के साथ पढ़ा रहे थे, बच्चा आ गया। बोले कि भाई साहब आप लोग को मेरा पढ़ाई अच्छा लगा? बोला कि हाँ सर बिल्कुल ही अच्छा लगा। हम बोले ठीक है, अगला बैच खोले, आप लोग क्या बोलेंगे? बोले कि सर खोलिए ना, बैच पूरा हाउसफुल हो जाएगा। बच्चे का प्यार मिला, अगला बैच खोले।
एकदम पूरा हाउसफुल हो गया। बच्चा सब बोला कि सर रूम चेंज कर दीजिए तीसरे बैच में। हम बोले कि रूम चेंज नहीं, अब तुम लोग से लेंगे एक बार में दो हजार रुपया। बोला सर दो सौ में पढ़ाते थे, दो हजार लेंगे। हम बोले हाँ थोड़ा सा दो हजार लेंगे ना तो आप लोग मेरे साथ और अच्छे से पढ़िएगा। दो सौ में क्या करता था ना, कोई रेगुलर आता था नहीं आता था। आप लोग जब दस हजार दो हजार रुपया देंगे ना तो उसका कीमत समझेंगे और बेहतरीन तरीका से आप लोग पढ़िएगा घर पे भी। तो दो हजार रुपया लेने लगे तो मेरे पास हाउसफुल हो गया, तो दूसरा रूम लिए, दूसरा के बाद तीसरा रूम लिए, चौथा रूम लिए। अभी ये सिलसिलेवार चालू था सत्रह के बाद नहीं अठारह के बाद, अठारह उन्नीस तो रूम ही बदल रहे थे। ऊपर वाला मेरे साथ क्या धोखा किया, ऊपर वाला मेरे साथ का पूरे भारतवर्ष के साथ कोरोना लग गया। अभी रूम चेंज करना तो हम लोग स्टार्ट ही किए थे, वैसे दो हज़ार बीस और इक्कीस कोरोना लग गया। इसके बाद फिर हम लोग अपने स्पीड के साथ चलना स्टार्ट किए हैं और निरंतर रूम चेंज होते रहा है। तो ये कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आप लोग का प्यार है, आप लोग का सहयोग है। भैया का जो बताए थे उनका है। गांव वाले भी कुछ ताना मारते रहते थे कि क्या कोचिंग चलेगा नहीं चलेगा, अगल बगल उसको कुछ आचा जाता नहीं है, कैसे पढ़ाएगा, बहुत सारे बातों बोल रहे थे। इस कान से सुन रहे थे, इस कान से निकाल रहे थे। लेकिन फिर भी आज बताते हैं उनको, जब हमें स्टार्ट किए थे तो गाँव वाले मेरे पास पढ़ने भी नहीं आते थे। अब कुछ आना स्टार्ट कर दिए, पहले तो लोग आते भी नहीं थे। जानते हैं ना, जब आपका बेकार दिन चलेगा तो कोई आपको पूछने वाला नहीं है, जब आपका अच्छा दिन आएगा सब आपके साथ जुड़ जाएगा, वही साथ मेरे हुए। अगर हमने इस संस्था को अकेले खोला होता तो इसकी कोई गारंटी नहीं कि यह संस्था चलता। हम निगेटिव होकर के कहीं ना कहीं ये संस्था बंद कर दिए होते। लेकिन इसमें क्या हुआ कि हम दो लोग मिलकर के खोले थे, तो दो लोग मिलकर के खोले थे तो साल दो साल में हम लोग अच्छे तरीका से सीख गए, तो एक लोग चले भी गए तो एक लोग इसको चला लिए। अगर हम अकेले खोले होते तो इसकी कोई गारंटी नहीं थी कि चलता कि नहीं चलता। इसीलिए बाबू कभी भी साझेदारी खोलो, याद रखो आपके मम्मी पापा से पूछोगे तो मम्मी पापा एक ही बात बोलेंगे ना, साझेदारी में कोनो काम भइल बा ना होई। याद करो, आप ऐसे दिमाग में से निकाल दो, बोलो नहीं पापा जी हमको जो भी धंधा करना है साझेदारी में करना है। जब उससे कमाने लगेंगे ना तो हम partner से अपने बात करके हम दोनों लोग दो धंधा वहीं पे खोलेंगे, वो भी अपना चलाएगा हम भी अपना चलाएंगे, अन्यथा हम दोनों लोग पैसा इकट्ठा करके कोई उसके बदले में एक और धंधा स्टार्ट कर देंगे और हम लोग कमाएंगे। इसलिए कि अगर दो लोग रहेंगे तो नुकसान भी होगा तो हम लोग दो लोग सहेंगे, और फायदा भी होगा तो हम लोग दो लोग कमाएंगे। तो धंधा खोलते समय अक्सर लोग केवल फायदा धंधे का देखते हैं। खोलेंगे पांच लाख रुपया आने लगेगा, तीन लाख आने लगेगा, दो लाख आने लगेगा, लेकिन यह भी उनको देखना चाहिए कि अगर डूबेगा तो तुम्हारा ही डूबेगा, तुम्हारा ही डूबेगा, तुम्हारा ही डूबेगा, सिर्फ तुम्हारा ही डूबेगा। और जब एक बार डूब जाओगे ना अच्छे से तो कभी ऊपर नहीं बढ़ पाओगे, ऊपर बढ़ने में काफी संघर्ष करना पड़ेगा। इसीलिए कभी भी धंधे को खोलो तो साझेदारी से।
तो जब साझेदारी में होता क्या है, साझेदारी में क्या होता है कि जब चार partner मिल करके एक कोई धंधे को स्टार्ट करेंगे तो उसी को कहा जाता है साझेदारी। जब चार partner मिल करके एक धंधे को स्टार्ट करेंगे तो उसी को कहा जाता है साझेदारी। तो जब चार लोग होंगे ना, एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो चारों में से या तो कुछ कहेगा कि हम जा रहे हैं भाई, चारों है, चारों में से चारों बीच में एगो भाग जाता है साल भर बाद, एगो दो साल बाद भाग जाता है, एगो तीन साल बाद भाग जाता है। नहीं तो कभी ऐसा भी स्थिति हो जाता है चार धंधे धंधे लोग मिलकर स्टार्ट किया है, उस धंधे में काफी पैसे की और जरूरत है, तो चारों लोग के पास पैसा नहीं है, तो साल भर दो साल बाद और उस धंधे में लोग को एंट्री मार दिया जाता है और सारे लोग को जोड़ दिया जाता है, उस धंधे को दस लोग भी मिलकर के चला देते हैं। कभी कभी ऐसे स्थिति आती है कि कभी बात नहीं बनते हैं ना partner में, तो बीच में से चार में से एक चाहे दो भाग भी जाता है, तो इसमें भी क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन इसमें भी आता है कि साल भर बाद धंधे में दो लोग प्रवेश कर गए, इस पे भी क्वेश्चन आता है। और उसके बाद जो पैसा जितना लगाया, अब मान लो चार partner है, साझेदारी कैसे स्टार्ट करोगे, आपके पास पांच लाख है, अगला के पास चार लाख है, अगला के पास तीन लाख है, अगला के पास दो लाख है। तो धंधा में आप जितना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो, मान लो हम पांच लाख किए, अगला चार लाख किया, अगला तीन लाख किया, तो जो जितना पैसा इन्वेस्ट किया है उस पैसे के अनुसार उसको परसेंटेज बांध दीजिए। कोई भी चीज आपका सौ परसेंट होता है, मान लीजिए तीन partner है, चार partner है, ए बी सी डी, ये चार partner में ये चालीस परसेंट इन्वेस्ट किया है, ये तीस परसेंट इन्वेस्ट किया है, ये बीस परसेंट इन्वेस्ट किया है और ये दस परसेंट इन्वेस्ट किया है। तो ऐसा कभी दिमाग मत लगाओ ना कि चारों partner है तो चारों समान पैसा देगा, ये कोई जरूरी नहीं है। हो सकता है चारों में कोई थोड़ा कम कोई थोड़ा ज्यादा दे, तो प्रॉफिट का इनको दस परसेंट दीजिए, प्रॉफिट का इनको बीस परसेंट दीजिए, इनको तीस परसेंट दीजिए और इनको का परसेंट दीजिए चालीस परसेंट। फिर धंधे को रन कीजिए, बात कर लीजिए कि भाई आपने इतना पैसा दिए। हाँ, फिर ऐसा होगा ना, पैसा आने के बाद ये बोलेंगे ना कि अब हम आप लोग के बराबर पैसा देते, बोले कि नहीं बराबर पैसा दीजिएगा तो नए बिजनेस हम लोग डेवलप करते हैं, उसमें आप ज्यादा लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये धंधा इतने पे खुल गया तो हम लोग पूरे लाइफ इतना ही परसेंट का partner बने रहेंगे। क्लियर? अगर डूबेगा तो इनका तो दस ही परसेंट डूबेगा, आपका बीस परसेंट डूबेगा, इनका तीस परसेंट डूबेगा और इनका कितना परसेंट डूबेगा, चालीस परसेंट। तैयार है तो धंधा खोलिए, बोल दीजिए कि भाई आप चालीस लगाए हैं लेने के लिए तो डूबेगा भी तो आपका चालीस डूबेगा। अगर वो partner तैयार होता है तो ऐसे मिलकर के आप व्यापार कर सकते हैं। तो आपको आज हम सिखाएं कि कभी भी पूरे लाइफ में आपको अगर व्यापार करना होगा तो आप साझेदारी से ही करेंगे, अन्यथा अकेले नहीं करेंगे। जब उस साझेदारी में होता क्या है, देखो बगल में एक फर्नीचर का दुकान है, तो बहुत पहले से चल रहा है, और आपको फर्नीचर का दुकान खोलना है तो वहां पर आपका सम्मान कम होगा, अच्छी क्वालिटी नहीं होगी, तो आपका दुकान चलने की कम संभावना है। अच्छे सामान अच्छे क्वालिटी के लिए अच्छे पैसा इन्वेस्ट करना पड़ेगा। हो सकता है वो पहले से बिजनेस में जुड़ा हुआ, उसके पास काफी पैसा है, वो इन्वेस्ट किया, आपके पास पैसा ना हो। आप क्या करेंगे ना, तीन partner जोड़ेंगे ना, चार partner उस फर्नीचर का दुकान खोलने के लिए, तो पहला फायदा होगा कि चारों लोग पैसे लगाएंगे तो उससे भी बेहतरीन करने के, उससे भी बढ़िया क्वालिटी के सामान रख पाएंगे आप लोग। दूसरा, एक partner का सौ मित्र है तो चार partner का चार सौ मित्र वहां पे हैं, और मित्रों का मित्र, फिर उस व्यापार को चलाने के लिए एक अच्छा खासा सर्कल भी तैयार हो पाएगा। और जब आप एकलौता खोलोगे तो आप ही का ना मित्र कोई जाएगा, और जब चार लोग खोलेंगे तो चार लोग का दिमाग भी लगेगा, और चार लोग के जितने भी मित्र सर्किल है, भाई सर्किल है, जितने भी जो भी सर्किल बनाए हैं चारों लोग, चारों लोगों के वहां पर मित्र दोस्त यार आएंगे तो चारों लोगों के ना मित्र दोस्त यार परचेज करेंगे, तो कहीं ना कहीं बिजनेस बूम करने की संभावना ज्यादा होती है Partnership में, और सिंगल कोई बिजनेस को इन्वेस्ट करेंगे तो संभावना भी कम बनती है। कुछ लोग के पास पैसे नहीं रहते हैं, पूरे जिंदगी बिजनेस करेंगे, सोचते ही रहते हैं, सोचते ही रहते हैं, लेकिन कर कहाँ पाते हैं। उनके दिमाग में कीड़ा काटा है कि हमको अकेले करना है। अरे भाई, दस लाख का बिजनेस में पांच लोग मिलकर करो, एक करोड़ के बिजनेस में पांच लोग मिलकर बीस बीस लाख करके करो, लेकिन आप स्टार्ट तो करो पहले। आप ना आपके पास एक करोड़ रुपया होगा ना आप लोग बिजनेस कर पाओगे। इसीलिए छोटा सोच वाला व्यक्ति छोटा ही बना रह जाता है और बड़ा सोच वाला व्यक्ति बड़ा बन जाता है। इसलिए आपको समझा रहे हैं कि अगर आपके पास पैसा नहीं होगा, अगर आपको धंधा करने का मन करे तो आप partner बनाकर ही धंधा कीजिए, लेकिन लाइफ में धंधा जरूर कीजिए अगर आपकी इच्छा है तो। नौकरी के साथ साथ कीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और एक मीडियम परिवार के लिए, एक मध्यम वर्ग के लिए, जैसे हम लोग मध्यम वर्ग हैं, हम लोग के लिए सरकारी नौकरी भगवान से भेंट, सरकारी नौकरी भगवान से भेंट। सरकारी नौकरी लगने के बाद जो पैसा बचेगा उस पैसे को बचा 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 के अपने घर भेजेंगे, घर से भाई से, चाचा से, पापा से, जो भी होगा धंधा स्टार्ट करेंगे। लेकिन हम लोग का प्रथम कर्तव्य बनता है कि बिना पैसा का हम लोग पहले नौकरी ले लें। जब नौकरी लेंगे तो धंधा पूरा लाइफ हो सकता है, लेकिन आज धंधा कर देंगे तो नौकरी नहीं मिल पाएगा। आज धंधा स्टार्ट कर दो, नौकरी नहीं मिल पाएगा, लेकिन आज नौकरी ले लोगे पूरे लाइफ धंधा मिलेगा, पूरे लाइफ धंधा मिलेगा। मेरे प्रिय विद्यार्थी, आपको ये बात हमेशा ख्याल रखना होगा कि सबसे पहले आपको नौकरी लेना होगा और नौकरी के बाद का ये हम आपको प्रोसेस बता रहे हैं कि धंधा करना होगा। तो मेरे भाई, अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।